studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं studyiq और मैं हूं वरुण जौहरी। आज आपको कहानी सुनाएंगे भारत के उस वीर सपूत की जिसने आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन को हिलाकर रख दिया था। ऐसा काम करके दिखाया था कि हिजबुल के पैरों तले जमीन खिसक गई थी। कैसे भारत के इस वीर सपूत ने अपना भेस बदला और एक बहुत बड़े mission को सक्सेसफुली कंप्लीट किया, अंजाम दिया। कैसे तमाम दिनों तक आतंकवादियों के बीच में रहे और किस तरह से कश्मीर में हफरूड़ा के घने जंगलों के बीच में अपने साथियों की जान बचाई और अपने खुद के प्राणों का बलिदान दिया। आज आपको भारत के ऐसे वीर सपूत की आज कहानी सुनाने वाले हैं। इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिए। तो शुरुआत होती है 13 जनवरी 1978, 13 जनवरी 1978, हरियाणा के रोहतक में राजेंद्र प्रसाद शर्मा और सुशीला शर्मा के घर पे उनके दूसरे बेटे का, उनके छोटे बेटे का जन्म होता है। ये शर्मा जी का जो दूसरा बेटा था, जो छोटा बेटा था, उसका नाम रखा जाता है मोहित, सबको मोह लेने वाला। मोहित जो था बचपन से ही बहुत ज्यादा शरारती, बहुत ही सबका बहुत ज्यादा चहेता, और घर का नाम था चिंटू, सब चिंटू कह के बुलाते थे। एक इनके बड़े भाई भी थे जिनका नाम था मधुर, मधुर शर्मा। अब मोहित जो थे ये शरारती तो थे ही, साथ ही इनको म्यूजिक का बहुत ज्यादा शौक था, गाने गाने का बहुत ज्यादा शौक था, आवाज बहुत अच्छी थी। बताया करते हैं कि जो भी नया इंस्ट्रूमेंट होता था म्यूजिक का, चाहे गिटार हो, माउथ ऑर्गन हो, सिंथेसाइजर हो, ये लगातार उसको पहले सीखते थे। उसके बाद जब उसे मास्टरी हो जाती थी तो फिर उसको छोड़ देते थे, फिर आगे दूसरा इंस्ट्रूमेंट सीखते थे। तो अब मोहित की पढ़ाई की शुरुआत होती है उम्र के साथ साथ। जब उम्र बढ़ी तो स्कूल में एडमिशन कराया गया। साउथ एक्स में दिल्ली में मानव स्थली स्कूल है, वहां पे इनका एडमिशन कराया जाता है और अपनी फिफ्थ क्लास तक की पढ़ाई इन्होंने वहां से की। अब इसके बाद ही इनका स्कूल चेंज किया जाता है और इसके बाद इन्हें एक साल के लिए ये एक दूसरे स्कूल में जाते हैं, जो कि था 1988 में जब इन्होंने स्कूल चेंज किया है। तो ये जाते हैं वहां पे होली एंजल्स स्कूल में, दिल्ली के ही साहिबाबाद में ये स्कूल है। लेकिन यहाँ से जब फैमिली गाजियाबाद में गई, गाजियाबाद शिफ्ट होती है, तो फिर उसके बाद इनका एडमिशन होता है गाजियाबाद के डीपीएस में, डीपीएस गाजियाबाद में, और वहां से फिर इन्होंने अपना ट्वेल्थ तक की पूरी पढ़ाई, जो बारहवीं तक की पढ़ाई थी वो की। बारहवीं की पढ़ाई कंप्लीट होती है 1995 में, 1995 में। अब यहाँ पे ये था कि इनकी जब पढ़ाई कंप्लीट हुई और ट्वेल्थ में परसेंटेज भी बहुत अच्छा आ गया, क्योंकि पढ़ाई में भी अच्छे थे, दिमाग बहुत ज़्यादा शार्प था, शरारती थे, म्यूजिक में इंटरेस्ट था, लेकिन एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में होने के बावजूद पढ़ाई में भी बहुत ज़्यादा अच्छे थे। यहाँ पे अब इनके जो बड़े भाई थे वो इनसे भी ज़्यादा बताया जाता है कि पढ़ाई में अच्छे थे। उनका, उन्होंने एग्ज़ाम कई सारे दिए और उसके साथ में उन्होंने एनडीए का एग्ज़ाम भी दिया था, Indian Army में भर्ती होने के लिए। एनडीए का इन्होंने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया इनके बड़े भाई ने, मधुर शर्मा ने, लेकिन उनका एग्ज़ाम बताया जाता है कि नहीं निकला। अब दोनों भाइयों के बीच में बातचीत भी हुआ करती थी इस तरह की कि आपका ये जो एग्ज़ाम है ये आपका नहीं निकला तो मैं भी देता हूँ। तो बड़े भाई कहते थे कि जब मेरा नहीं निकला तो तेरा कैसे निकलेगा। तो क्योंकि सबका कहना था कि मधुर शर्मा जो उनके बड़े भाई हैं वो उनसे पढ़ाई में अच्छे थे। लेकिन अब यहीं से इन्होंने इस बात को अपना एक तो एक कहा जाए कि अपना एक पैशन बना लिया था कि उन्हें Indian Army में जाना है, और ये बना लिया था कि अब चैलेंज मिल गया है कि बड़े भाई ने कहा है कि मेरा नहीं निकला तो तेरा कैसे निकलेगा। तो एक चैलेंज की तरह उसको लेते हुए एक अपना पैशन जो उनका बन रहा था फौज में जाने का, मोहित शर्मा का, तो ये बनाते हुए इन्होंने अपना ट्वेल्थ के बाद, क्योंकि यहाँ पे अब ये चीज़ हो गई थी कि घर वालों ने जब देखा कि ट्वेल्थ में परसेंटेज बहुत अच्छे आए हैं, और इसके बाद में पिता जो थे राजेंद्र प्रसाद शर्मा, वो चाहते थे कि इंजीनियरिंग करें मोहित, तो इंजीनियरिंग करने के लिए उनका एडमिशन उन्होंने करवा दिया महाराष्ट्र के हाँ, सहगांव में, ये जो एक कॉलेज है श्री संत गजानन महाराज इंजीनियरिंग कॉलेज, उसमें एडमिशन करा दिया। लेकिन अब जैसे ये वहाँ पे महाराष्ट्र गए हैं सहगांव, तो वहाँ से इन्होंने अपना इंजीनियरिंग के बीच में उसी के दौरान एक दूसरा एग्ज़ाम दिया, और ये एग्ज़ाम था एनडीए का, जो उनकी उनके भाई से बातचीत हुई थी कि मैं इस एग्ज़ाम को निकाल के दिखाऊंगा। यहाँ इंजीनियरिंग चल रही थी और वहाँ पे उन्होंने एनडीए का एग्ज़ाम भर दिया मोहित शर्मा ने साल उन्नीस सौ पंचानवे में ही, और खुद से एग्ज़ाम भरा, इसको क्रैक भी कर लिया, इस एग्ज़ाम को पास किया। और इसी के बाद में जब ये एग्ज़ाम उनका पास हो जाता है तो यहाँ से अपना पूरा बैग पैक करके इंजीनियरिंग छोड़ के गाजियाबाद अपने घर वापस आ जाते हैं। अब ये जब अपने घर वापस आए तो यहाँ पे जो लोग थे, जो घर वाले थे, वो सबके सब सब बुरी तरह शॉक्ड हो गए, चौंक गए कि ये क्या, ये तो इंजीनियरिंग कर रहे थे, ये अब इन्होंने अपना अचानक से मन कैसे बदल लिया। लेकिन जो उन्होंने चैलेंज एक्सेप्ट किया था अपने भाई का कि मैं निकाल के रहूंगा इस एग्जाम को और मैं निकाल लूंगा, और जो जज्बा, जो जुनून बढ़ रहा था भारतीय सेना के लिए, फौज में शामिल होने के लिए, देश के लिए काम करने का, ये जिस तरह से बढ़ा था, तो इसी के साथ उन्होंने इंजीनियरिंग करते करते पंचानवे में एनडीए का एग्जाम निकाला, एसएसबी क्रैक किया, उसके बाद में भारतीय सेना में भर्ती होने के लिए आगे की प्रक्रिया में लग गए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, आईएएस बनना आपका लक्ष्य, आपका सपना है और आप चाहते हैं इस एग्जाम को क्रैक करना, तो यहाँ पर भारत का सबसे अफोर्डेबल एजुकेशन प्लेटफॉर्म UPSC के लिए studyiq आपके लिए लेकर आया एक programme P to I, prelims to interview, इस प्रोग्राम का नाम है। इस प्रोग्राम में आपको यहाँ पर प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है।
साथ में यहाँ पर आपको दो बैचेस मिल जाते हैं, एक मॉर्निंग बैच एक इवनिंग बैच है। अपनी सहूलियत के हिसाब से आप यहाँ पर एक बैच चूज कर सकते हैं। और इसी के साथ आपको यहाँ पर नीचे जो एक कोड दिख रहा होगा बीजे लाइव, इस कोड को लगाते ही इस पूरे प्रोग्राम में आपको जो पैंसठ हज़ार का पूरा कोर्स है वो twenty nine thousand nine hundred ninety nine में यहाँ पे मिल जाता है। तो इतने बड़े डिस्काउंट के साथ में आपको जब ये कोर्स मिलेगा, आप इस कोड को जब लगाएंगे तो यहाँ पर आप अपना एक बहुत बड़ा स्टेप लेंगे अपने सपने को साकार करने में और UPSC की सीएसई की जो तैयारी आपकी उसको आप बहुत मजबूत करेंगे। तो जल्दी से जल्दी ये कोड लगाइए और अपनी तैयारी को मजबूत करिए। धन्यवाद। तो आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड की तरफ। अब यहाँ पर मोहित शर्मा ने एनडीए का एग्जाम क्रैक किया, इंजीनियरिंग बीच में छोड़ दी 1995 में ही। नेशनल डिफेंस अकेडमी पहुंचते हैं और वहां पे अब ये लगातार कामयाब होना शुरू करते हैं अलग-अलग फील्ड्स में। और बताया जाता है कि उस समय के एनडीए के जो बेस्ट कैडेट्स होते थे उसमें उनका नाम आता था। दोस्तों ने इनका नाम रख दिया था माइक, माइक के नाम से वो इनको बुलाते थे और माइकल जैक्सन के बहुत बड़े फैन थे, ये भी बताया जाता है। एनडीए की जो इंडिया स्क्वाड्रन है उसके मेंबर हुआ करते थे। इस बीच इन्होंने कई सारे जो अलग-अलग स्पोर्ट्स होते हैं उसमें भाग लिया, उसमें हिस्सा लिया। बताते हैं हॉर्स राइडिंग बहुत शानदार करते थे, मत-, मतलब बहुत ही अच्छी हॉर्स राइडिंग करते थे, चैंपियन कहा जाता था उन्हें। उनका एक बहुत ही पसंदीदा उसमें घोड़ा भी होता था जिसका नाम था इंदिरा। और ये जो हॉर्स राइडिंग थी वो इन्होंने कर्नल, अ, जो आपके भवानी सिंह थे उनसे सीखी हुई थी एनडीए में वहाँ पे। इसके साथ में जो, आ, फेदर, आ, फेदर वेट कैटेगरी होती है बॉक्सिंग की, उसके भी चैंपियन कहे जाते थे, उसमें भी बहुत ही शानदार इनका परफॉर्मेंस रहता था। और साथ में one of the best swimmers तैराकी में बहुत ज़्यादा इनका नाम था पूरे एनडीए में, बेस्ट कैडेट्स में गिने जा रहे थे उस समय। अब यहाँ पे एनडीए खत-, का जो पूरा हुआ इनका सिलसिला, इसके बाद ये आईएमए जाते हैं, इंडियन मिलिट्री अकेडमी। आईएमए पहुंचते ही लगातार ये जो कारवां था हर फील्ड में सक्सीड होने का, सक्सेस पाने का, ये लगातार चलता है। और इसी के साथ इनका अपॉइंटमेंट होता है बीसीए रैंक पर। ये जो बीसीए रैंक थी इसका मतलब होता है बटालियन कैडेट एजुटेंट। तो बटालियन कैडेट एजुटेंट पे इनका इस रैंक पर अपॉइंटमेंट होता है। और ये उन चुनिंदा लोगों में से एक थे जिन्हें उस समय के जो प्रेसिडेंट थे, भारत के जो राष्ट्रपति थे के आर नारायणन, उनसे मिलने का मौका मिला था राष्ट्रपति भवन में दिल्ली में। तो ये सब चीजें लगातार चल रही थी। आईएमए से इनका ये जो पास आउट होते हैं आईएमए से 11 दिसंबर 1999 को। एनडीए में जाने के बाद आईएमए गए, आईएमए के बाद आईएमए से पास आउट होते हैं 1999 में। अब ये यहां से पास आउट होने के बाद में कमीशनड होते हैं 5 मद्रास रेजिमेंट के अंदर। पहली पोस्टिंग मिलती है हैदराबाद में। हैदराबाद में यहाँ पे पहली पोस्टिंग मिली और यहीं से देश को सर्व करने के लिए, कंट्री को सर्व करने के लिए 38 राष्ट्रीय राइफल्स में इनकी पोस्टिंग होती है कश्मीर के अंदर। अब यहाँ से 38 राष्ट्रीय राइफल्स कश्मीर में इनकी पोस्टिंग हुई। उस समय कश्मीर का माहौल बहुत ज़्यादा सेंसिटिव था। जून 1990 से लेकर लगातार ये जो ऑपरेशन रक्षक चल रहा था कश्मीर में, उस समय जून 1990 से उसको शुरू किया गया था। जो इंसर्जेंसी है, जो उग्रवादी है, इंसर्जेंसी है, उसकी समस्या को हल करने के लिए ऑपरेशन रक्षक लगातार कश्मीर में चल रहा था और उसी के तहत इन्हें इंसर्जेंसी को खत्म करने के लिए इसकी कमान मोहित शर्मा, मोहित शर्मा को दी जाती है। अब ये वहां पर अपनी इन्होंने कमान संभाली और साथ में ये जो काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन होते हैं, काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस करते करते बहुत सारे सक्सेसफुल इन्होंने mission उस समय पे किए और इसी के चलते महज 24 साल की उम्र थी उस समय, 24 साल की उम्र में इन्हें इनका पहला मेडल मिलता है, COASM, जिसे कहते हैं chief of army staff commendation medal, साल 2002 में। 2002 में 24 साल की उम्र थी, पहला मेडल मिलता है। लेकिन अच्छी खासी शुरुआत होने के बावजूद इन्हें एक, इनके मन में जो एक बात चल रही थी वो ये थी कि ये हमेशा से शुरुआत से ही पैरा कमांडो बनना चाहते थे, पैरा एसएफ में जाना चाहते थे। अब यहाँ पे 3 साल की अपनी जो पूरी मिलिट्री सर्विस थी उसे पूरा करते हैं और इसके बाद ही 3 साल की सर्विस पूरा करने के बाद ऑप्ट करते हैं पैरा कमांडो में जाने का, पैरा एसएफ में जाने का, स्पेशल फोर्सेस में। यहां से इन्होंने पूरा ट्रेनिंग करी और ट्रेनिंग के बाद में 1 पैरा एसएफ के स्पेशल फोर्सेस के, भारत की Indian Army के, उसके कमांडो बनते हैं। ये यहाँ पे जाते हैं पैरा एसएफ में, पर इनके इस डिसीजन से जो इनके घर वाले थे वो बहुत ज़्यादा चिंतित थे एक तरह से। घर वाले जो थे थोड़े परेशान हुए इस डिसीजन से जब ये पैरा कमांडो बने, पैरा एसएफ में गए, क्योंकि उनका ये कहना था कि अभी इंजीनियरिंग छोड़ दी, आर्मी में चले गए, अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन आर्मी में अब जाने के बाद अब आप पैरा एसएफ में जा रहे हैं, पैरा स्पेशल फोर्सेस में जा रहे हैं, तो ये खतरा जो है वो लगातार आप अपने लिए ले रहे हैं। मतलब इसमें खतरा ऑब्वियसली बिल्कुल सही बात है कि ज़्यादा आ जाता है आपके ऊपर, क्योंकि आपको ऐसे ऐसे एरियाज में पोस्टेड रहना पड़ता है जहाँ पे आपको टेररिस्ट से लड़ना है, उनके अगेंस्ट काम करना है और देश को सुरक्षित रखना है। तो ये चीज़ें लगातार यहाँ पे फैमिली जो थी वो परेशान हो रही थी। लेकिन इसी के साथ इनका प्रमोशन भी होता है साथ में, यहाँ पे 11 दिसंबर को प्रमोशन भी हुआ 11 दिसंबर, और इसी के साथ में ये कैप्टन बन जाते हैं। कैप्टन बनने के बाद उस समय बताते हैं कि घर पे भी आए थे, अपने घर वाले परेशान थे, लेकिन फिर बाद में उनको इन्होंने मना लिया था, समझा दिया था। लेकिन इनके भाई बताते हैं कि उस समय से इन्होंने जो इनकी दाढ़ी थी और जो बाल थे वो लगातार बढ़ाना शुरू कर दिए थे, क्योंकि ये जानते थे कि अब इन्हें कश्मीर जाके क्या काम करना है और अब इनकी जो भारत के प्रति जो इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो और ज़्यादा बढ़ने वाली है।
तो अब साल आता है 2004। 2004 में मोहित शर्मा कश्मीर में पोस्टेड थे। मार्च की बात है, मार्च का महीना था जब उन्हें एक खबर मिलती है, एक इंफॉर्मेशन मिलती है कि कश्मीर में सोपियान में, शोपियान में वहाँ पे जो हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकवादी हैं वो वहाँ पे पहाड़ियों पे रह रहे हैं, वो वहाँ पे डेरा डाल के बैठे हुए हैं। ये जब खबर मिली तो मोहित शर्मा ने पहले तो उस इलाके को पूरा अपनी आर्मियों की, अपनी जो सेना थी उसकी टुकड़ी के साथ में उसको चारों तरफ से घेरा और इसके बाद में अपनी एक सैन्य टुकड़ी को, अपने साथ की एक आर्मी यूनिट को पास के पहाड़ों पर वहां पे भेजा। उसके बाद वहां से ये पूरा मॉनिटरिंग करवाई कि क्या यहाँ पे वो लोग, ये जो हिजबुल मुजाहिदीन के टेररिस्ट हैं वो हैं या नहीं, मतलब इस बात का, इसकी पुष्टि करने के लिए, इसको कंफर्म करने के लिए। तो जब ये पूरा जायजा लिया जाता है सेना के द्वारा तो वहां पे पता चलता है कि कुछ दिनों बाद ये दो टेररिस्ट वहां पे देखे जाते हैं। ये कंफर्म हो गया कि हिजबुल मुजाहिदीन के दो टेररिस्ट उस जगह शोपियान में वहां पे रह रहे हैं। अब इसके बाद एक प्लान बनाया जाता है और ये प्लान बनाया मोहित शर्मा ने और इसी के तहत बनाई जाती है एक कहानी। ये कहानी कुछ इस तरह से गढ़ी गई थी जिसमें एक लड़का होता है इफ्तिकार भट्ट नाम का। ये जो लड़का इफ्तिकार भट्ट, इसके दो भाई हैं जो थे, इसके दो भाई थे जिन्हें 2001 में करीबन 3 साल पहले भारतीय सेना ने मार दिया था। ये कहानी बनाई जाती है और ये इसके साथ में था कि ये जो लड़का है इफ्तिकार भट्ट, अब ये बदला लेने के लिए भारतीय फौज से हिजबुल मुजाहिदीन का साथ चाहता है, उसके साथ में आना चाहता है और इसका एक ही जुनून है कि ये Indian Army को खत्म करना चाहता है, उसको यहाँ से उनको सैनिकों को मारना चाहता है। ये पूरी कहानी बनाई जाती है और इसी कहानी के साथ में बाकायदा पूरा प्लानिंग और प्लॉटिंग करके मोहित शर्मा ने ये कहानी पहुंचवाई हिजबुल मुजाहिदीन के उन टेररिस्ट तक। ये पूरी उन टेररिस्ट के पास कहानी पहुंचाई जाती है और इसके बाद ये बताया जाता है उन टेररिस्ट को कि एक लड़का है इस तरह का इफ्तिकार भट्ट नाम का, जो कि आप लोगों से मिलना चाहता है, जो आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकता है। अब जब आतंकियों को ये सब पता चला तो इसके बाद ही ये दोनों आतंकी जो थे, इन्होंने इफ्तिकार भट्ट को अपने पास बुलाया, मिलने के लिए बुलाया। तो ये जब कहानी वहां पे इफ्तिकार भट्ट ने इन लोगों को सुनाई, इन दोनों टेररिस्ट को, तो इसके बाद ये दोनों टेररिस्ट बेहद ज़्यादा एक तरह से कहा जाए खुश थे कि उन्हें एक ऐसा और एक और लड़का मिल गया था जो Indian Army से बदला लेना चाहता है। लेकिन यहाँ पे जब इफ्तिकार भट्ट, जो कि खुद हमारे Major Mohit Sharma थे, जब ये इनसे मिलने जाते हैं तो यहाँ पे पता चलता है कि हिजबुल मुजाहिदीन के ये दोनों जो टेररिस्ट हैं, जो जंगलों में वहाँ पे छुपे हुए हैं शोपियान इलाके में, ये हिजबुल के बहुत बड़े सरगना हैं, बहुत बड़े टेररिस्ट हैं, जिन्होंने कई सारे हमारे भारतीय फौज के जवानों को मारा था। कई सारे हमारे जवान इनसे लड़ते हुए शहीद हुए थे। इन दोनों का नाम था अबू तुरारा और अबू सब्जार।
ये दोनों टेररिस्ट वहां पे छुपे हुए थे। मोहित शर्मा ने जब ये देखा, जो कि इफ्तिकार भट्ट थे, तो इफ्तिकार भट्ट ने जब ये देखा कि ये दोनों यहाँ पर हैं, तो इसके बाद में इन्होंने अपनी कहानी जो उनको पूरी सुनाई, उसके बाद एक प्लान पूरा दिखाया कि किस तरह से ये एग्जीक्यूट करेंगे अटैक Indian Army के ऊपर। तो ये सब देख के दोनों के दोनों आतंकवादी बहुत ज्यादा खुश थे। अब इसके बाद होता क्या है कि कुछ दिन बीतते हैं, करीबन ये बारह दिन करीब यहां से बीतते हैं। दो हफ्ते पहले ये इनको मिले थे, ये जो इफ्तिकार भट्ट था ये दो हफ्ते पहले इन दोनों आतंकवादियों से मिला था। यहाँ से करीबन बारह दिन बीतते हैं और इसके बाद एक प्लान बनाया जाता है जो कि इफ्तिकार भट्ट ने खुद बनाया था कि जब यहाँ पे सैन्य टुकड़ी जो होगी Indian Army की, जब ये यहाँ पे गश्त पर निकलेगी तो उस गश्त के दौरान इनके ऊपर अटैक किया जाएगा और इसके बाद में इन लोगों को मारा जाएगा। यहाँ पे लेकिन ये जो ऑपरेशन था, ये जो अटैक था, ये करने वाले थे आतंकवादी, इसके कुछ ही दिन पहले ये आतंकवादी इफ्तिकार भट्ट से कहते हैं, अबू तुरारा, अबू, अबू सब्जार, कि हमें इस अटैक से पहले तो उसकी तैयारी के लिए एक दो दिन के लिए गायब होना पड़ेगा, यहाँ से जाना पड़ेगा। इस बात के लिए इफ्तिकार ने यहाँ पे मना कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं जब तक बदला नहीं लूंगा मैं यहाँ से कहीं नहीं जाने वाला, मैं चाहूँ तो मैं अभी अटैक कर दूं, मेरा बस नहीं चल रहा, लेकिन मैं यहाँ से अभी बिना अटैक किए तो नहीं जाऊंगा, अपने भाइयों की मौत का बदला लिए नहीं जाऊंगा। अब जब ये चीज़ होती है तो ये जो दोनों आतंकवादी थे ये इन्हें दूसरे ठिकाने पर ले गए। अब ये लोग वहां पे छुप के रह रहे थे। एक ऐसी जगह थी जहां से Indian Army के जो सैनिक टुकड़ी आएगी उस पर अटैक करना आसान रहेगा। वहां पे ये लोग रहते हैं। तो मार्च दो हज़ार चार की ही करीबन बात है, दो हफ्ते पहले ही ये इन्हें मिले थे। इनमें से जो अबू तुरारा था उसे इफ्तिकार भट्ट पे थोड़ा शक था। उसे लगता था कि कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ है, ये अचानक से आते हैं, उसके बाद में ये आया है और हमें बता रहा है पूरा कुछ प्लान, इसको सारे नक्शे यहाँ के पता है, सब कुछ इसको पता है Indian Army के बारे में, तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ है। अबू तुरारो को हमेशा से ये लगता था। तो एक दिन शाम के वक्त की बात है, सोपियान में उसी जगह पे जहां पे ये दूसरी जगह ये लोग गए थे आतंकवादी, वहां पे ये लोग बैठे हुए थे। अबू तुरारा अबू सब्जार से कहता है कि यार कुछ गड़बड़ है, कुछ सही नहीं लग रहा है। तो सब्जार उन्हें कहता है, सब्जार अबू तुरारा से कहता है कि क्या तू फिर से उससे कुछ पूछना चाहता है? अब पूछने के लिए क्या क्या बचा है, अगर दोबारा कुछ पूछना है तो पूछ सकता है, देख ले। यहां पे बात चल रही थी इफ्तिकार भट्ट की, जो कि अंदर जो इनका किचन था वहां पे कहवा बना रहे थे दोनों के लिए। इफ्तिकार भट्ट यहाँ पे किचन के अंदर थे, कहवा बना रहे थे, ये लोग लगातार उनकी बातें कर रहे थे। लेकिन अब यहाँ पे जैसे ही इफ्तिकार भट्ट बाहर आते हैं, कंधे पर राइफल और हाथ में कहवा लिए, इन दोनों को कहवा देते हैं, ये तीनों के तीनों यहाँ पे का, का, ये पी के कहवा अपना बैठे हुए थे। करीबन इस तरह एक घंटा बीतता है। एक घंटा बीतने के बाद अबू तुरारा अचानक से खड़ा होता है और इफ्तिखार भट्ट को कहता है कि आखिर तू है कौन, तेरी पहचान क्या है, सच सच बता। तो यहां पे जैसे ही अबू तुरारा ने इफ्तिखार भट्ट को ये कहा कि तू है कौन, इफ्तिखार भट्ट ने अपने कंधे पर टंगी हुई राइफल उतारी और नीचे जमीन में फेंक दी जोर से। और इस राइफल को फेंकते हुए ये कहते हैं कि अगर अभी भी मुझ पर तुम्हें शक है तो मुझे गोली मार दो, मैं तुम्हारे में से ही एक हूं, मैं तुम में से ही एक हूं, मैं कोई बाहर से नहीं आया हूं, मुझे भारतीय फौज से बदला लेना है और मैंने तुम लोगों को उसके लिए चुना है कि मैं यहाँ पे तुम्हारे साथ में काम करूं, लेकिन फिर भी अगर तुम्हें शक है तो तुम मुझे गोली मार सकते हो। ये कुछ सेकंड्स में ही हुआ ये पूरा जो किस्सा था जो अब आप सुन रहे हैं। यहां पे इन्होंने कहा कि अगर तुम्हें शक है तो मुझे गोली मार दो। इसी के जस्ट बाद अबू तुरारा अबू सब्जार की तरफ देखता है, उसकी आंखों में आंखें डाल के देखता है, शायद इसलिए कि वो वहां से ये रिएक्शन चाहता था कि अगर अबू सब्जार इस पे हामी भरता है कि हमें इस पे शक है तो हम इसको मार दें, तो उसके बाद ये उन्हें मार देता। लेकिन जैसे ही अबू तुरारा ने अबू सब्जार की तरफ देखा, अपने कमर पर लगी एक रिवॉल्वर निकालकर इफ्तिखार भट्ट ने कुछ ही सेकंड्स के अंदर अबू तुरारा को और अबू सब्जार को चार गोलियां मार दी। माथे पर दोनों के गोली मारी गई और चेस्ट पर गोली मारी गई। दो दो गोलियां दोनों को मार के महज ही पांच से छह सेकंड की यह बात होगी। इसके बाद अपना कहवा लेके खाट पर बैठ गए और उसके बाद अपना कहवा पीने लगे इफ्तिखार भट्ट। रात होने का वेट कर रहे थे उसी जगह जहां पे ये पूरे आतंकवादी बैठे हुए थे अपना ठिकाना बना के, वहां पे अब इनकी सिर्फ लाशें पड़ी हुई थी। हिजबुल के दो बहुत बड़े आतंकवादी पल भर में हमारे भारत के इफ्तिखार भट्ट ने, जो कि असल में Major Mohit Sharma थे, भेस बदलकर, दाढ़ी बढ़ाकर, अपने बाल बढ़ाकर, जो कि इनके बीच में रह रहे थे, उन्होंने पल भर में हिजबुल के दो बहुत बड़े आतंकवादियों को, लीडर्स को मार दिया था। रात खत्म होने का वेट करते हैं, अगले दिन सुबह अपने सैन्य टुकड़ी के पास पहुंचते हैं, अपनी रेजिमेंट में पहुंचते हैं, जहां पे उन्हें Major Mohit Sharma के नाम से जाना जाता है। इसके बाद में इस पूरे उनके वीरता के लिए, इस वीरता के काम के लिए उन्हें सेना मेडल दिया जाता है 2004 में ही। इसके बाद एक किस्सा बहुत ज्यादा सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि जब ये पूरा एक वीरता का काम करने के बाद वो अपने घर पे आए तो दिल्ली के निज़ामुद्दीन स्टेशन पर जब मोहित शर्मा उतरे, उनका गेटअप इस तरह का था, उनका हुलिया ऐसा हो चुका था कि उनके घर वाले, उनके जो गाजियाबाद से उनके बड़े भाई मधु शर्मा, दोनों उनके मम्मी पापा राजेंद्र प्रसाद शर्मा और सुशीला शर्मा, ये लोग जब उन्हें वहां पे लेने आए थे तो बताया जाता है कि ये उन्हें देखकर पहचान ही नहीं पाए। ये उनके आगे ही खड़े हुए थे और सामने की तरफ ही उनके खड़े हुए थे, उनकी माँ के। लेकिन ये लोग पूरी ट्रेन देख लेते हैं, छान लेते हैं पूरी ट्रेन में, शायद जम्मू तवी से वो उस समय आने वाले थे। तो निज़ामुद्दीन स्टेशन पे उनके बड़े भाई मधु शर्मा पूरी ट्रेन देख लेते हैं और देखते हैं कि यार ये तो आया ही नहीं, इसने बोला था कि आ रहा है लेकिन ये आया कैसे नहीं। तो ये सब बताया जाता है कि जब उन्होंने पूरा देखा तो ये उनके सामने आके खड़े होते हैं, उसके बाद में फिर हंस के कहते हैं कि क्या भाई मुझे नहीं पहचान पा रहे, मतलब अपने ही बेटे को नहीं पहचान रहे हो। तो इस तरह का एक पूरा किस्सा है जो उनके भाई बताते हैं। तो आप सोच सकते हैं कि किस तरह का हुलिया इस covert operation के लिए Major Mohit Sharma ने बदला था और इतने बड़े दो आतंकवादियों को हिजबुल के मार दिया था, जिसके बाद हिजबुल मुजाहिदीन को जब ये पता चला तो वो बुरी तरह से हिल गया था। वहां पे जो ऑपरेशन रक्षक के तहत ये पूरा काम किया गया था मोहित शर्मा द्वारा, इसके लिए उन्हें सेना मेडल से सम्मानित किया गया। इसके बाद 2005 से 2006 कमांडो विंग बेलगाम में Major Mohit Sharma इंस्ट्रक्टर रहे, वहां पे इंस्ट्रक्टर के तौर पर काम किया दो साल करीबन। इसके बाद इन्हें हिमाचल के नाहन में भेजा गया और यहाँ से 2008 में इन्हें दोबारा कश्मीर भेजा जाता है, वही ऑपरेशन रक्षक को उसकी कमान संभालने के लिए, वहां पे इन, जो इंसर्जेंसी है उसको खत्म करने के लिए। अब ये साल आता है यहाँ पे 2009। 2009 में Major Mohit Sharma की जो यूनिट थी, जो उनकी पूरी आर्मी टुकड़ी थी, वो नॉर्थ कश्मीर के अंदर जो कुपवाड़ा है, कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट, वहां पे तैनात थी। ये वहां पे लगातार टेररिस्ट के खिलाफ काम कर रहे थे, counter intelligence, counter insurgency operations कर रहे थे। साथ ही इनका इस समय पे, ये जो जनवरी फरवरी की करीबन बात है, घर जाने का भी प्लान था, क्योंकि बताया जाता है फरवरी में उनकी जो भतीजी है उसका बर्थडे आता है, तो उनके बर्थडे के लिए वो यहाँ पे घर भी जाने वाले थे और उनकी जो छुट्टियां थी उसको भी मंजूर, मंजूरी मिल चुकी थी। फरवरी में यहाँ पे घर जाने का था, छुट्टियों को मंजूरी भी मिल गई और लगातार देश के लिए अपना काम कर ही रहे थे। लेकिन इसी बीच में इनका एक जूनियर ऑफिसर था, उसका जूनियर ऑफिसर का जो भाई था उसका मुरादाबाद में एक्सीडेंट हो जाता है जिसमें उसकी मौत हो जाती है। अब सड़क दुर्घटना में जहां पर Major Mohit Sharma के जो जूनियर ऑफिसर थे उसके भाई की मौत हो जाती है, तो उसे अपने भाई की फ्यूनरल में जाना था, उसके लिए छुट्टी चाहिए थी और जो सीओ थे, कमांडिंग ऑफिसर थे, वो छुट्टी देने से उन्होंने मना कर दिया, क्योंकि उस समय पे जिस तरह से सेंसिटिव गतिविधियां चल रही थी, टेररिस्ट बहुत ज़्यादा इंसर्जेंसी हो रही थी और जो लोग थे सेना में उन टुकड़ियों में वो भी कम थे उस समय पे। तो उस कमांडिंग ऑफिसर ने उस जूनियर को, जो जूनियर ऑफिसर था Major Mohit Sharma का, उसे घर जाने से मना कर दिया, उसकी छुट्टी अप्रूव नहीं की। तो यहाँ पर Major Mohit Sharma ने जो इनकी खुद की छुट्टी अप्रूव हो चुकी थी, अपने सीओ को बोला कि आप मेरी छुट्टी को एक्सटेंड कर दीजिए, मैं बाद में चला जाऊंगा, आप इसे अभी भेज दीजिए। तो इस तरह का एक बड़ा दिल था कि अपनी खुद की छुट्टी को एक्सटेंड किया और ये कश्मीर में वहां पे रुक गए, कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, और इनका जो जूनियर ऑफिसर था वो अपने भाई की फ्यूनरल में, उसके अंतिम संस्कार में मुरादाबाद पहुंचा। अब यहाँ पे कश्मीर में उस समय कुपवाड़ा में क्या होता है कि मार्च की बात है, एक बार फिर से मार्च, मार्च की बात है 2009। कमांडिंग ऑफिसर के पास में एक इंटेलिजेंस आती है, एक इंफॉर्मेशन आती है कि कुपवाड़ा और हंदवाड़ा के बीच में जंगल पड़ते हैं, बहुत ही घने जंगल हफरूड़ा के। हफरूड़ा के उन घने जंगलों में करीबन 10 लश्कर तैयबा के टेररिस्ट वहां पर घुसपैठ कर चुके हैं, वहां पे घुस चुके हैं। अब ये जब पूरी सूचना मिलती है सीओ को, घने जंगल थे और इसके साथ ही इन जंगलों में सबसे ज्यादा दिक्कत की बात क्या है कि छुपना आसान होता है लेकिन किसी को ढूंढना उतना ही ज्यादा मुश्किल होता है। साथ में ये जो जंगल थे यहाँ पे, क्योंकि जो टेररिस्ट हैं वो पहले से आकर अपना बेस बना लेते हैं, इस फोर्सेस के आने से पहले ये लोग वहां पे आ जाते हैं तो वहां की रैकी कर लेते हैं। अंदर अगर जो आदमी बैठा है जंगल के अंदर, उसको बाहर से आने वाले की आहट पहले पता चल जाती है और साथ ही उसको रास्ते पता होते हैं कहाँ से निकलना है, कहाँ से आना है। तो ऐसे ऑपरेशंस के लिए जब इनको अप-, अं-, अंजाम देना होता है तो ऐसे ऑपरेशन के लिए स्पेशलिस्ट की ज़रूरत होती है हमेशा। कोई ऐसा इंसान, कोई ऐसा फौजी, दिलेर, जाबाज, जो दिमाग का बहुत ज़्यादा उपयोग करे और बहुत ही ऐसी स्ट्रैटेजी हो, ऐसी प्लानिंग करे कि ऐसे ऑपरेशन को सक्सेसफुली ख़त्म किया जाए। तो इसके बाद जो कमांडिंग ऑफिसर थे उन्होंने मीटिंग की और उसके बाद में उन्होंने डिसीजन लिया कि इस ऑपरेशन के लिए इसको जो हेड करेंगे, जो लीड करेंगे, वो मोहित शर्मा से ही करवाना चाहिए। Major Mohit Sharma को इसके लिए चुना जाता है, उनसे कांटेक्ट किया जाता है, वो कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में ही थे। और यहां से जल्दी से जल्दी एक 10 ऑफिसर्स की टीम बनाई जाती है, 10 सैनिकों की यहाँ पे टीम बनाई जाती है और इसी के साथ में करीबन रात के 11:30 से 12 बजे की का जो वक्त होगा, ये जो टीम बनाई गई थी ब्रावो असॉल्ट, हाँ ब्रावो असॉल्ट टीम, जिसको लीड कर रहे थे मोहित शर्मा, इस टीम को, ब्रावो असॉल्ट टीम को साढ़े ग्यारह से बारह बजे के बीच में हफरूड़ा के उन घने जंगलों में हेलीकॉप्टर से उतार दिया जाता है। ये टीम वहां पे उतरी हमारे दस ऑफिसर्स की, दो दो पार्ट में इसको डिवाइड किया गया। ये टीम को मोहित शर्मा ने दो पार्ट में डिवाइड किया, पांच पांच लोग एक एक टीम में थे और ये आगे बढ़ना शुरू करते हैं उन घने जंगलों के बीच में। ये तारीख आ चुकी थी इक्कीस मार्च दो हज़ार नौ। आगे चलते हुए जंगल में एक नाला पड़ता है बीच में, और मोहित शर्मा उस नाले को पार करके अपनी जो टुकड़ी थी, जो उनकी टीम थी, उससे थोड़ा सा आगे निकलते हैं, जहां पे उन्हें ऊपर थोड़ा सा चढ़ाई पर बैठे हुए कुछ टेररिस्ट वहां पे दिखाई देते हैं, कुछ आतंकवादी वहां पे दिखते हैं। जैसे ही इन्होंने आतंकवादियों को देखा और अपनी टीम को बताने के लिए ये इन्होंने एक्शन लिया, आतंकवादियों ने इन लोगों को देख लिया और वहां से लगातार फायरिंग शुरू हो जाती है। ये फायरिंग जब हुई तो आतंकवादी क्योंकि पहले से वहां पे मौजूद थे, अपनी पोजीशन ले चुके थे, तीन तरफा फायरिंग थी ये। आतंकवादी तीनों तरफ से हमारे जो जवान थे, जो पांच पांच की टुकड़ी में गए हुए थे, उन पर फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। तीन तरफ से लगातार बहुत ही हैवी फायरिंग होती है। बताया जाता है उस समय पे लश्कर तैयबा के उन आतंकवादियों के पास बहुत ही ज्यादा असला बारूद था, ग्रेनेड्स थे, बहुत ही हैवी आर्म्ड थे वो लोग उस समय पे। और उस समय का ये जो ऑपरेशन, ये जो लगातार ये जो अटैक हुआ था, इसे सबसे ज्यादा डेडलीस्ट अटैक बताया जाता है, सबसे ज्यादा लंबा चलने वाला अटैक बताया जाता है उस पूरे समय का। तो ये इक्कीस मार्च दो हज़ार नौ को लगातार ये अटैक होता है, तीन तरफा फायरिंग हमारी सेना के जवानों पर, मोहित शर्मा के ऊपर हो रही थी। यहाँ पे मोहित शर्मा ने लगातार अपने सैनिकों को देखा तो उसमें से चार सैनिकों को उनके, उनकी टुकड़ी के गोली लग जाती है। यहाँ पे चार सैनिकों को गोली लगी, वो लोग मूव नहीं कर पा रहे थे, हिल नहीं पा रहे थे, जमीन पर पड़े हुए थे, लेट गए थे। तो यहाँ पे मोहित शर्मा ने जैसे ये देखा, इन्होंने अपने दो ग्रेनेड निकालकर लगातार दो ग्रेनेड उन आतंकवादियों के ऊपर फेंके, जिसमें दो आतंकवादी मारे जाते हैं। दो आतंकवादी मारे गए और इसी के साथ इन्होंने क्रॉल करते हुए जमीन के बल घसीट कर जाके जहां पे इनके दो, आ, जो सैनिक थे, इनकी टुकड़ी के जो साथी थे, वो पड़े हुए थे, उनको गोली लग चुकी थी, उनको अपने साथ सेफ जोन में ला, ले आते हैं। इन दोनों को सेफ जोन में लाते हैं, लेकिन इस बीच में ये पूरा काम करते हुए मोहित शर्मा के चेस्ट पर, उनकी छाती पर गोली लग जाती है आके। ये जो गोली इनको लगी, इसके बाद में इन्हें कुछ और गोलियां लगती हैं। अपने दो साथियों को इन्होंने बचा लिया, इस बीच इन्होंने फिर से फायरिंग की और दो आतंकवादियों को भी मार दिया। लेकिन इस तरह से वीरता दिखाते हुए, भारत मां की रक्षा करते हुए major mohit sharma की यहाँ पे, major mohit sharma को यहाँ पे जो गोली लगती है उससे वो शहीद हो जाते हैं।
ये यहाँ पे 21 मार्च 2009 का दिन था। उस ऑपरेशन में Major Mohit Sharma के साथ में लश्कर तैयबा के उन आतंकवादियों के इस अटैक में हमारे भारतीय सेना के चार और जवान भी शहीद हुए थे। हवलदार संजय सिंह, हवलदार अनिल कुमार, पैराट्रूपर साबिर अहमद मलिक, पैराट्रूपर नटेर सिंह। हमारे भारत माँ के ये पांच सपूत, जिसमें Major Mohit Sharma का नाम भी शामिल था, ये 21 मार्च 2009 को हफरूड़ा के उन घने जंगलों में शहीद होते हैं भारत माँ के लिए लड़ते हुए, इंसर्जेंसी को ख़त्म करते हुए ऑपरेशन रक्षक के तहत। ऑपरेशन रक्षक में कश्मीर में करीबन 2007 से लेकर 2015 तक हमारे भारतीय फौज के सात सौ तिरपन सैनिक शहीद हुए थे। 2007 से लेकर 2015 तक इन आठ सालों में हमारे सात सौ तिरपन Indian Army के जवान शहीद हुए। इसके बाद में 21 तारीख को जब Major Mohit Sharma की यहाँ पे उन्हें शहादत मिलती है तो उनके पार्थिव शरीर को 23 मार्च 2009 को गाजियाबाद उनके घर पे लाया जाता है। घर वालों को सूचना दी जाती है। 23 मार्च 2009 को इनका अंतिम संस्कार होता है। और आप में से अगर कई सारे लोग इस तारीख को जानते हो और आप अपने जहन में इस तारीख को रखते हो, याद रखते हो, तो आपको ये पता होगा कि ये तारीख है जब भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी गई थी, जब वो शहीद हुए थे। 23 मार्च शहीद दिवस है और इसी दिन मोहित शर्मा, Major Mohit Sharma का अंतिम संस्कार होता है। भारत की मिट्टी का एक वीर सपूत शहीद हुआ, अपने प्राणों का बलिदान दिया। इनके इस पूरे वीरता के काम के लिए, इस वीर कृत्य के लिए इन्हें highest peace time gallantry award Bharat का अशोक चक्र, उससे सम्मानित किया जाता है। इसके बाद में 2019 में हाल ही में अभी दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन ने, दिल्ली मेट्रो ने भी जो राजेंद्र नगर मेट्रो स्टेशन था उसका नाम बदलकर major Mohit Sharma metro station कर दिया है। तो ये कहानी थी भारत के उस वीर सपूत की, उस वीर जवान की, Indian Army के, जिसने अपने प्राणों का इस तरह से बलिदान दिया, अपने उस छुट्टी को कैंसिल किया जिसको, जो उनकी, जिसकी उनको मंजूरी मिल चुकी थी। एक बहुत ही बड़ा ऑपरेशन किया, covert operation, जिसमें हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकवादियों को मारा भेस बदलकर। और महज 31 साल की उम्र थी इस समय, 31 इयर्स, 31 साल की सिर्फ उम्र थी जब अपनी प्राणों का बलिदान अपनी मिट्टी के लिए दिया है मोहित शर्मा ने। तो हमारे भारत के ऐसे कई सारे वीर सपूत, भारत माँ के ऐसे कई सारे बेटे अलग-अलग ऑपरेशंस में, अलग-अलग मिशंस में बॉर्डर पर हम लोगों को सुरक्षित रखने के लिए शहीद हो जाते हैं। और हम लोग क्या करते हैं कि हम आजकल कभी सोशल मीडिया पे कोई पोस्ट कर दिया, अगर कहीं पता चल गया कि कोई किसी जवान की शहादत हुई है तो तब पोस्ट कर दिया या कुछ कर दिया। हम लोग एक तरह से सिर्फ सोशल मीडिया पर डालकर अपना जो ट्रिब्यूट है वो उन्हें देते हैं, लेकिन हमारी ट्रिब्यूट इससे ज़्यादा उनके लिए होनी चाहिए, वो इससे ज़्यादा डिजर्व करते हैं। तो हम कर ये सकते हैं कि हम एक सच्चे मन से कुछ देर का मौन रखकर हमारे इन वीर सपूतों को याद कर सकते हैं, उन्हें अच्छी श्रद्धांजलि दे सकते हैं, उन्हें नमन कर सकते हैं। आज ये हमारी एक छोटी सी ट्रिब्यूट है, हमारा एक छोटा सा ट्रिब्यूट है Major Mohit Sharma के और जो चार और हमारे जवान शहीद हुए थे उस ऑपरेशन में 2009 में 21 मार्च को हफरूड़ा के उन घने जंगलों में, उनके नाम। यहाँ पे हम उनकी शहादत को नमन करते हैं और उन्हें सल्यूट करते हैं। आगे आने वाले कई सारे एपिसोड्स जो भी होंगे, हम उम्मीद करेंगे हम इसी तरह से आपके लिए कई ऐसे एपिसोड्स लेकर आते रहें और आप भी अपने जो टॉपिक्स हैं हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।